बात करेंगे GOZ vs MARSA के बीच होने वाले आज के तीसरे ईसीएस सीजन मैच के बारे में। हर एक वो इन्फॉर्मेशन जो आपके लिए ज़रूरी होगा। अगर आपको फैंटेसी में 11 प्लेयर्स की टीम बनाना है, एक एक प्लेयर का प्लेयर वाइज पूरा पूरा एनालिसिस बताऊंगा, जिसके बाद आप खुद की भी टीम बना सकते हो। आपको सारे प्लेयर्स के बारे में मालूम होगा, चाहे वो आप डी इलेवन की टीम मान रहे हो, चाहे वो दूसरे किसी ऐप की आप टीम मान रहे हो, सारे जगह के फैंटेसी की टीम्स के बारे में बात करेंगे। इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, कौन सी टीम ज़्यादा स्ट्रांग है, इस बारे में भी बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान देना है, ये जो मैं आपको वीडियो में एक टीम बना के दूंगा, ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम होगी, जो कि लाइनअप आने से पहले की टीम है। लाइनअप आने का मान लो मेरे वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो, तो उसके बाद जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं स्क्रीनशॉट के जरिए Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। तो यहाँ से आप जुड़ जाना, क्योंकि यहाँ पे ज्वाइन होना आपके लिए फ्री है, तो फ्री की चीज़ को मिस मत करना। यहीं पे मैं स्क्रीनशॉट के जरिए आखिरी के पाँच मिनट में अपनी फाइनल टीम भेजता हूँ, जिस टीम से मैं खुद पैसे लगाऊंगा। उसके लिए आपको करना कुछ भी नहीं, आप जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसके टाइटल को आप क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, सबसे ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा। ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो आपको कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा ना, उसमें भी आपको हमारे Telegram Channel का लिंक देखने को मिल जाएगा। तो ज्वाइन करना आपके लिए जरूरी भी, आसान भी और एकदम फ्री भी रहने वाला, तो ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ज्वाइन करना मत भूलना। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ कहूँगा कि जो मैच है ना, ये मार्सा की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है। ये जो ईसीएस सीजन की सीरीज चल रही है ना, सबसे स्ट्रॉन्ग प्लेयर्स की बात करो तो वो मार्सा के पास है, सबसे ज़्यादा अच्छे प्लेयर्स है। लेकिन प्रॉब्लम यह है ना कि इतने ज़्यादा अच्छे प्लेयर्स हैं कि मुझे लग रहा है कि कोई अच्छा कर ही नहीं रहा है, सब एक दूसरे के भरोसे हैं। मार्सा की टीम ने सीजन में पंद्रह मैचेस खेल रखे हैं, चार मैच जीती हुई है, बाकी बचे हुए दो मैचेस इनके कैंसिल हुए हैं, बाकी बचे हुए आठ मैचेस ये हार करके आ रही हैं। वहीं गोजो की टीम ने इस सीजन के पॉइंट टेबल के रैंकिंग में पंद्रह में से सिर्फ दो ही मैच जीती हुई है, बचे हुए ग्यारह मैच हारी हुई है, दो मैच इनके भी कैंसिल हुए हैं। यानी कि ये टीम दो मैचेस जीती है, ये टीम चार, तो साफ डबल का फर्क है। तो मार्सा के प्लेयर्स को हम ज़्यादा फोकस करेंगे। और उसके अलावा ये जो मैच होने वाला है ना, इसका पिच रिपोर्ट ये मार्सा में ही होने वाला है। मार्सा स्पोर्ट्स ग्राउंड स्टेडियम पे होगा, जहां पे जो आखिरी के पांच मैचेस में सेवेंटी सिक्स रन के करीब का एवरेज स्कोर देखने को मिला हुआ है। यानी कि बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग गेम भी नहीं होगा, बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग गेम भी नहीं होगा, लेकिन एक अच्छा मैच होने के चांसेस है। सबसे पहले मैं आपको कहूँगा कि नंबर वन चॉइस रहेगा एफ मुगल, लेकिन इसको आखिरी मैच प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया है। अगर ये खेलेगा ना, अगर ये खेलेगा तो बिना कुछ भी सोचे आपको अपनी टीम में एक ऐसा कैप, ऐसा वीसी लेकर के चलना, वीसी भी नहीं, ऐसा कैप लेकर के चलना, बिना कुछ भी सोचे। बल्लेबाजी में भी ऐसा ओपनर आएगा, बॉलिंग से भी आपको दो ओवर पूरा करके देगा, यानी कि पूरा पूरा मौका मिलेगा। मार्सा की टीम के जीतने के भी चांसेस ज़्यादा है।
तो एफ मुगल आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगा। उसका शशि कुमार जो कि आपको मेन बॉलर है गोजो की टीम का, दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है। बल्लेबाजी में भी कई बार आपको दस पंद्रह बीस रन बना करके दे सकता है, लेकिन मेनली जो है ना, मेनली जो है वो बॉलर है, तो बॉलर्स के हिसाब से लेकर के चलेंगे। जैद मलिक प्लेयर अच्छा है, लेकिन पहले मैच इसको ना ही बल्लेबाजी करने का मौका मिला ना ही बॉलिंग करने का मौका मिला, बिल्कुल भी लेकर के नहीं चलेंगे। विक्रम अरोड़ा अगर इसको प्लेइंग इलेवन में खिला लिया जाए तो बिना कुछ भी सोचे आपको अपनी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सभी टीमों में लेकर के चलना है, क्योंकि कई सारे सीजन गए हुए हैं जहाँ पे इसने बॉलिंग भी कर रखा है। अब बल्लेबाजी में तो ऐसा प्लेयर है जो कि हर बॉल पे सिर्फ छक्के और चौके मार के देगा। अगर इसका दिन हुआ ना तो सौ रन भी बना करके दे सकता है। बी बसनेत अगर प्लेइंग इलेवन में खेलेगा तो कई बार ये बॉलिंग भी कर रहा है, कई बार बल्लेबाज भी कर रहा है, बाकी इतना भी अच्छा प्लेयर नहीं है, लेकर के चल सकते हो। वरुण प्रसाद अगर इसका दिन अच्छा हुआ तो ये आपको दो सौ तो छोड़ो तीन सौ पॉइंट्स भी दिला करके जा सकता है फैंटेसी में। इसने ऐसा कई बार करके दिया हुआ है, कई बार इसने सेंचुरी भी मार करके दिया हुआ है। तीन के मैचेस में बल्लेबाजी में भी फोर पाएगा, बॉलिंग से भी आपको दो ओवर ज़्यादातर मैचेस में करके देगा, लेकिन इस सीज़न में पूरी तरीके से फ्लॉप गया, इस सीज़न में एक भी मैच में चला नहीं है। तो ये कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो मान लो खेल रहे होंगे तो लेकर के जरूर चलेंगे। एफ महरोज मेनली जो है बॉलर है, बल्लेबाजी में सिक्स नौ पे आएगा। आखिरी मैच एक ओवर बॉलिंग किया, फ्लॉप किया, उससे पहले खिलाया नहीं किया, यहाँ पे खिलाया गया था, यहाँ पे इसको एक ही विकेट मिला हुआ है, यहाँ पर इससे पहले खिलाया गया, यहाँ पे भी इसको एक ही विकेट मिला हुआ है, यहाँ पे फ्लॉप किया, यहाँ पर भी इसको एक ही विकेट मिला हुआ है, यहाँ पे इसको एक विकेट मिला हुआ है, यहाँ पर भी इसको दो मिले हुआ है। यानी कि अगर आप शुरू के दो मैचेस को निकाल दो तो उसके बाद बचे हुए कोई भी ऐसा मैच नहीं है जहाँ पे आप अगर ना लोगे तो बुरी तरीके से हार जाओगे। लेकिन अगर मान लो मार्सा की टीम पहले बॉलिंग कर रही है, मार्सा की टीम अगर पहले बॉलिंग कर रही है, दो ओवर आपको लग रहा है पूरा करके देने वाला है, क्योंकि मार्सा की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है, सामने कमज़ोर टीम है, आप इसको लेकर के ज़रूर चल सकते हो। अगर मार्सा की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो मार्सा के बॉलर्स को भर भर के लेकर के चलना है और मार्सा के शुरू के तीन चार बल्लेबाजों को लेकर के चलना है। लेकिन वहीं अगर मार्सा के पहले बल्लेबाजी है तो मार्सा के बल्लेबाजों को भर भर के लेना है और बॉलर्स को एक या फिर दो या फिर तीन बॉलर्स को मैक्सिमम लेकर के चलना है। गोजो की टीम भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं है, इसके पास भी कुछ अच्छे प्लेयर्स हैं, जैसे कि आप बॉलिंग ऑप्शन है स्टीव रॉय हो गया, अभिलाष हो गया, वकास खा, ये तो मार्सा का खैर खैर बॉलर है, कई बार इसको बॉलिंग नहीं भी मिल रहा है। आखिरी मैच से एक ही ओवर बॉलिंग मिला, उससे पहले यहाँ पे दोनों मैचेस में दो दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा है, एक मैच से दो विकेट मिले, वहीं दूसरे मैच से एक ही मिला हुआ है। लेकिन अगर इसको बॉलिंग करने का मौका मिलेगा ना तो ज़रूर अच्छी बॉलिंग करेगा। लेकिन हो क्या रहा है ना, अगर पाँच मैच खेल रहे हैं तो इसमें तीन मैचेस में इसको बॉलिंग मिल रहा है, दो मैचेस में इसको बॉलिंग नहीं मिल रहा है। तो हम कोई भगवान नहीं है कि बता पाए कि बॉलिंग मिलेगा कि नहीं। हाँ, ये चीज़ कर सकते हैं कि अगर इनके पास पाँच ही बॉलर्स खेल रहे हैं तो वहाँ पे वकास खान के बॉलिंग करने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे। मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, ये जो तीन दिन की सीरीज़ है इसमें ज़्यादा पैसा मत लगाना अब, क्योंकि सीरीज़ का आखिरी का समय चल रहा है, वहाँ पे हो क्या रहा है ना, जिसको कभी कुछ नहीं दिया गया, मान लो कोई बल्लेबाज है कोई बल्लेबाज है मान लो, उसको अब जो है ना एक्सपेरिमेंट करके अब उसको बॉलिंग दे दिया जा रहा है जानबूझ के, उसको अब बॉलिंग दे दिया जा रहा है, और जो मेन बॉलर है, जो मेन बॉलर है टीम का, उसको बॉलिंग नहीं दे रहे हैं। ये चीज़ें किया जा रहा है जो कि एकदम से अनएक्सपेक्टेड है, तो ये चीज़ को फोकस करके चलना है। ए एंथोनी जैसे कि ये मेन बॉलर है, आखिरी मैच इसने एक ओवर बॉलिंग नहीं कर रखा, बाकी मैं तीनों को लेकर के चलने वाला। एफ मसीह हर मैच दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा है, ए अरशद हर मैच दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे रहा है। वी पाकलापति जो कि हर मैच मैक्सिमम एक ही ओवर बॉलिंग कर रहा था, ज़्यादातर मैचेस में फ्लॉप ही जा रहा था। आखिरी मैच आखिरी मैच देख सकते हो गोजो की टीम के खिलाफ, इसी टीम के खिलाफ दो ओवर बॉलिंग करके इसको तीन तीन विकेट मिले हुआ। अगर आपको लग रहा है कि मार्सा की टीम में मैच वन साइडेड जीतने वाली है, तो ये तीनों में से कोई एक ऐसा बॉलर होगा जो कि अच्छा बॉलिंग करके देगा। तो ये तीनों बॉलर्स के ऊपर आपको ध्यान दे करके चलना है। अगर आप जीएल टीम बना रहे हो, आपको करना क्या है ना कि आपको स्टीव रॉय और अभिलाष में से किसी एक ही को लेकर के चलना है। आपको लग रहा है कि वकास खान बॉलिंग नहीं करने वाला, इसको लेकर के मत चलना। वहाँ पे वी पाकलापति और एफ मसीह के ऊपर रिस्क लेकर के चलना। ये तीनों, ये दोनों प्लेयर ज़्यादातर अच्छे प्लेयर हैं। ए अरशद को भी आप लेकर के चल सकते हो, बाकी ये भी प्लेयर अच्छा है, तीनों आपको बॉलिंग करके देंगे। ऑलराउंडिंग ऑप्शन है एफ महरोज भी एक अच्छा प्लेयर, लेकिन इसके कई बार ओवर कम कर लिए जा रहे हैं। बल्लेबाजी ऑप्शन में आपको सबसे नंबर वन चॉइस कहूँगा एन कोसला, जो कि बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आ रहा है। जे पॉल्सन जो कि बल्लेबाजी में एज अ ओपनर आ रहा है और कल के पहले तीन मैच इसने एक ओवर बॉलिंग भी कर रखा। वसीम अब्बास को आखिरी के मैचेस में खिलाया नहीं गया। अगर मान लो आज के पहले तीन मैच इसको प्लेइंग इलेवन में खिलाया जाए, जो कि गोजो और वीएलएस का है, तो वहां पे आपको लेकर के इसको जरूर चलना है, क्योंकि अगर ये खेलेगा दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है। इंदिका परेरा को लेकर के चलूंगा, बल्लेबाजी में भी आपको रन बना करके दे रहा है और आखिरी के मैचेस में एक एक ओवर बॉलिंग भी करके दे रहा है। एम सुलेमान जो कि बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आ रहा है, आखिरी मैच जो इसने गोजो के खिलाफ खेल रखा है वहाँ पे थोड़े से रन्स भी बनाया हुआ है, उससे पहले वाले एम के खिलाफ भी रन्स बना करके दिया हुआ है। अब जो थोड़े से रन्स बनाने को जा रहे हैं, आप इसको लेकर के चल सकते हो। अगर आप यहाँ पे कोई ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हो, आप एक काम करके चलना कि आपको एम सुलेमान को ना लेकर के एफ महरोज को लेकर के चल सकते हो, यहाँ से वकास खान को ना लेकर के वी पाकालापति को लेकर के चल सकते हो। उसके अलावा आप एक और काम कर सकते हो, विकेट कीपिंग सेक्शन में अगर मान लो यहाँ से एन खन्ना या फिर एच मुगल में से कोई भी प्लेयर आपको प्लेइंग इलेवन में दिख जाए ना, तो बिना कुछ भी सोचे आपको अपनी स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग सभी टीमों में लेकर के चलना होगा। एच मुगल जो कि इस समय मार्सा की टीम से कैप बना हुआ है, प्लस आपको बल्लेबाजी में भी पांचवें नंबर पे आ रहा है, प्लस आपको दो ओवर बॉलिंग से भी पूरा करके दे रहा है। एन खन्ना, नीरज खन्ना बल्लेबाजी में भी आपको तीसरे पे आ रहा है, कई बार एज अ विकेट कीपर भी खेल रहा है, कई बार एज ऑलराउंडर भी खेल रहा है, कई बार सीजन में बॉलिंग भी करके दे रखा है।
लेकिन देख सकते हो कई बार इसने बॉलिंग कर रखा है, एक दो बार की ये बात नहीं है। यहाँ पे हर मैच दो दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा था, हर मैच ये परफॉर्मेंस भी आपको करके पूरा पूरा दे रहा था। अगर नीरज खन्ना ऐसा विकेट कीपर नहीं खेल रहा है, यानी कि बॉलिंग करके देने वाला है, ये चीज़ आपको ऑफिशियल लाइनअप आने के बाद मालूम चल जाएगा। जैसे ही ऑफिशियल लाइनअप आएगा वहाँ पे प्लेइंग इलेवन में शो कर दिया जाता है कि इस मैच में कौन player as a wicket keeper खेल रहा है, तो वो यानी कि बॉलिंग नहीं करेगा, बाकी बचे हुए प्लेयर्स कोई भी बॉलिंग कर सकते हैं। यानी कि नीरज खन्ना और एस मुगल में से कोई भी प्लेयर अगर प्लेइंग इलेवन में रहेगा मैं लेकर के जरूर चलूंगा। मैं यहाँ से एम सुलेमान को अपनी टीम से निकालने का सोच रहा हूँ। यहाँ से मान लो कि अगर यहाँ से एफ मुगल ना खेले, यानी कि वीडियो को खत्म करते समय मैं आपको एक चीज कहूंगा, इस टीम में बहुत सारे चेंजेस होंगे लाइनअप आने का। जैसे कि नीरज खन्ना खेल रहा होगा, इसको लेकर के चलूंगा, एच मुगल खेल रहा होगा, इसको लेकर के चलूंगा, वसीम अब्बास प्लेइंग इलेवन में रहेगा, इसको लेकर के चलूंगा। यहां से मेरा मन है कि एफ महरोज को लेकर के चलूंगा, अगर मार्सा की टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी, उसके बाद यहाँ से विक्रम अरोड़ा खेलेगा तो इसको लेकर के चलूंगा। बाकी इसके खेलने के चांसेस ना के बराबर है। बॉलिंग ऑप्शन है, अगर मुझे लगा कि वकास खान बॉलिंग नहीं करेगा इस मैच में, क्योंकि इनकी टीम को कई बार बहुत सारे बॉलर्स बॉलिंग करते हैं, तो सबसे पहले बॉलिंग कम किया जाता है जिसका नाम है वकास खान। तो मैं इसके ऊपर रिस्क लेकर के सीधे सीधे एफ मसीह को और वी पाकलापति को लेकर के चलने की कोशिश करूंगा। अभी मैंने इस तरीके की फैंटेसी की टीम बनाई हुई है, बाकी इसमें बहुत सारे चेंजेस होंगे, तो लाइनअप आने का जो भी फाइनल टीम होगी वो मैं स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो ज्वाइन करना आपके लिए जरूरी भी, आसान भी और एकदम फ्री भी रहने वाला है। सिक्सटी टू थाउजेंड करीब सब्सक्राइबर, यानी कि लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है। आगे वाले पीएसएल मैच, वुमेन्स का वर्ल्ड कप मैच, जो भी मैच की मैं फाइनल टीम भेजूंगा यहाँ पे आपको मिल जाएगी। कल के मैचेस में काफी सारे पैसे कमाए हुए सभी ने, तो आप भी वहां पे ज्वाइन हो सकते हो, यानी कि हमारे साथ आगे आने वाले मैचेस के लिए जोड़ सकते हो। कैप वीसी में मैं एफ मुगल को लेकर के चलूंगा, वीसी में मैं लेकर के अभी बहुत ज्यादा क्वेश्चन मार्क है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। नीरज खन्ना हो गया, विक्रम अरोड़ा हो गया, उसके बाद यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन है एच मुगल हो गया, इस समय कोई भी खेलेगा उनको सीधा लूंगा भी टीम में और ऐसा वीसी भी बनाऊंगा। तो ये चीजें हैं। अभी मैं एन कोसला को लेकर के चल रहा हूँ क्योंकि एम सुलेमान और एन कोसला दोनों ऐसा ओपनर खेलेंगे, दोनों में से कोई एक मुझे लगता है चलेगा जरूर, और मार्सा टीम के जीतने के चांसेस भी ज्यादा है, तो दोनों में से कोई भी चल गया तो हम काफी अच्छा विन कर सकते हैं। ये हमारे एनालिसिस बेस की टीम है। बाकी फाइनल टीम के लिए आपको हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन होना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। उसके अलावा मैं अपने पूरे पैसे जो है ना इलेवन चैलेंजर्स स्पोर्टिसी और कुबेरा ऐप के ऊपर लगाने वाला हूँ। इलेवन चैलेंजर्स स्पोर्टिसी और कुबेरा तीनों ऐप का लिंक आपको हमारे Telegram Channel को ऊपर मिल जाएगा। रीजन है कि वहां पे आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है सबसे ज्यादा आपको लो अदर फीस देखने को मिलेगा। बहुत सारा रिसर्च करने के बाद सालों से वहां पे खेल रहा हूं, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो उसका सॉल्यूशन भी करके दूंगा।
कम से कम हजारों यूजर्स का मैंने प्रॉब्लम सॉल्यूशन करा करके दिया हुआ है। लेवल चैलेंजर्स स्पोर्टेसी और कुबेरा का भरोसा ना हो तो आप भी एक बार मैसेज करके देख सकते हो, सभी को रिप्लाई मिल रहा है। उसके अलावा यहाँ पे मैं भी खेल करके अपने महीनों के हजारों लाखों रुपए बचा रहा हूँ। अगर आप हाई इन्वेस्टर हो तो लाखों में पैसे बचाओगे, इतना कम आपको एंट्री फीस देखने को मिलेगा। और अगर आप लो इन्वेस्टर हो, जैसे कि दस बीस सौ रुपए का खेलते हो, हजार तक का, तो आप हजारों रुपए महीने में सिर्फ खेल करके बचा सकते हो। जीतना और हारना अलग की बात है, कम पैसा दे करके ज्यादा विनिंग कर सकते हो इलेवन चैलेंजर्स स्पोर्टेसी और कुबेरा ऐप के ऊपर।